आप सबी लोग अगनbooksीर भरती की बारे में जानते हैं लेकिन क्या आपको पता है किसमें selected candidate की training कैसे होगी अगर नहीं पता है तो आप हमारे इस वीडियो को पूरा जरूर देखें क्यूंकि आज इस वीडियो में हम आपको अगनिवीर की training कैसे होगी इससे related पूरी जानकारी देने वाले हैं पहले जब candidate को सेना में भरती किया जाता था तो उन्हें 9 महिने की training दी जाती थी लेकिन अगनिवीर की इस भरती में सिर्फ 6 महिने की training होगी इसमें 6 महिने की training को दो पार्ट में divide किया गया है पहला पार्ट होगा basic training और दूसरा पार्ट होगा technical training शुरुआत के 20 हफते में candidate को basic training और बाकी के 4 हफतों में technical की training दी जाएगी और जो यह basic training होती है इसमें candidate को 4 तरह के training दी जाती है जिनकों चारों को बारी बारी करके एक एक करके आपको बताएंगे नमबर एक के आएगा हमारा physical training physical training में इसमें आपको running, push up, pull up, front roll, bike roll और horizontal roll जैसी exercise कराई जाती है इन exercise के द्वारा candidate को physically मजबूत बनाये जाएगा जिसे वे हर तरह के muscle का सामना कर सकें physical training सुबा के समय लगभग एक से डेड़ घंटे टकी होती है और वहीं हमारे दूसरे नमबर के training होती है drill training इसमें training में अगनिवीरों को drill के लिए proper तयार किया जाता है और वहीं तीसे नमबर के training होगी weapon training इस training में अगनिवीरों को हर तरह के हथियारों को चलाना सिखाये जाएगा इसमें candidate को हथियार को चलाना का तरीका के सासत हथियार के रख रखाओ और खोलना और बाहनना सिखाये जाएगा और चोधर training इसमें होगी हमारी navigation training इसमें अगनिवीरों को किसी भी तरह क्या नक्सा पढ़ने और नक्से में किसी भी तरह की बारिकियों को पढ़ना सिखाए जाता है ये तो होगे हमारी basic training उसके बाद अगला आएगा हमारा टेक्निकल ट्रेनिंग टेक्निकल ट्रेनिंग के इन चार हफ्तों में कंडिडेट को इसके ट्रेड के अनुसा ट्रेनिंग दी जाएगी जैसे कि अगर किसी कंडिडेट ने टेक्निकल ट्रेड लिया है तो उस कंडिडेट को सेना में उपयोग होने वाले इलेक्टरोनिक उपकरणों के बारे में सिखाय जाएगा अगर किसी कंडिडेट ने ट्रेड में ट्रेट लिया है तो उस कंडिडेट को साब सफाई वाले कामों को सिखाए जाएगा और इसी तरह के कंडिडेट को उसकी ट्रेड के नुसार ट्रेनिंग दी जाएगी जो भी कंडिडेट जिस ट्रेड में जाएगा उसी कनुसार उसकी एडवांस में ट्रेनिंग दी जाती है ये तो होगी हमारी टेकनिकल ट्रेनिंग और आगे हम आपको बताते हैं कि अगनिवीरो का डेली रूटीन कैसा रहेगा अगनिवीरो को सुबा साड़े चार बज़े ही जगाया जाएगा उसके बाद उन्हें फ्रेस होकर अपने विस्तर को बांध कर रखना होगा उसके बाद कंडिडेट की फिजिकल ट्रेनिंग होगी और लगबग साथ बज़े से टाइम नास्ता का होता है और जो कि आठ बज़े तक चलता है और आठ बज़े से फिर से आपकी ट्रेनिंग स्टार्ट हो जाएगी उसके बाद ये ट्रेनिंग दुपार में लगबग एक बज़े खत्म होगी इस टाइम में आपको अलग-अलग तरह के कई सारे एक्टिविटीज कराई जाएंगी उसके बाद दुपार का खाना मिलेगा और फिर लगबग चार बज़े से गेम खिलवाये जाएगा लगबग आठ बज़े से रात का खाना मिलेगा और नौ बज़े सबी कंडिडेट सोने के लिए चले जाएंगे कंडिडेट का सेडूल के नुसर एक किकर के नाइट डूटी भी करनी पड़ती है ट्रेनिंग के दवरान हफते में एक दिन मोगी भी दिखाई जाती है इन सबी चीज़ों के बारे में कंडिडेट को ट्रेनिंग में सिखाया जाएगा दोस्तों हम उम्मीद करते हैं कि हमारा ये वीडियो आपको काफी पसंद आया होगा और आपके लिए काफी हैल्फुल भी होगा क्योंकि इसमें हमने आपको अगनिवीर की ट्रेनिंग से रिलेटेट पूरी इंफॉर्मेशन दी है दोस्तों अगर आप इस तरह के वीडियो देखना पशंद करते हैं आर्मी रिलेटेट तो आप हमारे चैनल को ज़रू सब्सक्राइब करिए ताकि आपको इस तरह के वीडियो मिलते रहें ओके दोस्तों मिलते हैं एक अगले वीडियो में तब तक के लिए जैहिंद वन्दे मातरम